मंजिलें भी जिद्दी है, रास्ते भी जिद्दी है। मंजिलें भी जिद्दी है, रास्ते भी जिद्दी है। हम तो वो है जनाब जिनके हौसले भी जिद्दी है। हेलो एवरीवन, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतने ही अच्छे तरीके से आप सभी लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो इस वीडियो में हम आपके उसी पढ़ाई को और भी बेहतर बनाने के लिए आपके बोर्ड एग्जाम, आपके Final exam के लिए class 9th subject science की 75 मार्क्स के लिए सैंपल पेपर देखने वाले, जिसके अकॉर्डिंग आप अपने Final exam, आपके वार्षिक परीक्षा के प्रिपेयर कर पाओ। ठीक है, तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना और चीजों को समझते हुए चलना कि किस तरीके से ब्लूप्रिंट को फॉलो करके आपके लिए क्वेश्चंस प्रिपेयर किया जाता है, डिजाइन किया जाता है। तो और एक चीज और मैं बता दूं, ये क्वेश्चंस जो है आपके दोनों मीडियम के लिए, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम के स्टूडेंट इसको देख सकते हो और इसका बेनिफिट ले सकते हो। ठीक है, तो चलो हम देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं, किस तरीके से आपको आपके एग्जाम में इस बार पूछे जा सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है भाई, सही विकल्प चुनकर लिखे, चूज दी करेक्ट अल्टरनेटिव है ना, करेक्ट ऑप्शन एंड राइट। तो देखो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि रॉकेट नोदन का सिद्धांत आधारित है। तो मैं बता दूं रॉकेट नोदन का जो सिद्धांत है संवेग संरक्षण के नियम पर क्या होती है, आधारित होती है। Means the principle of rocket propulsion is based on the on the law of conservation of momentum, ये हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट वर्गीकरण की मूल इकाई क्या है? तो वर्गीकरण की मूल इकाई होती है कौन सा भाई, जाति। ठीक, तो इसको भी आप कर सकते हैं। The basic unit of classification is, तो कास्ट उसकी क्या होती है, बेसिक यूनिट होती है, ये आप लोग कर सकते हैं। फिर थर्ड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कौन सा रोग संक्रामक रोग नहीं है? तो जो कैंसर होती है वो क्या नहीं है, संक्रामक रोग नहीं है, आपको लिख के आना है वहां पर। ठीक है, तो आ, फिर फिफ्थ वन में, फोर्थ वन में क्या बोला जा रहा है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो इसको तो सब लोग जानते हो कि कौन, जे जे ये थॉमसन ने। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको टिक आउट करके आ जाएंगे। ठीक है, फिर आपको क्या करना है, एक आयनिक बंध का निर्माण होता है। तो एक आयनिक बंध का निर्माण होता है भाई, एक तत्व का इलेक्ट्रॉन त्याग करता है और दूसरा तत्व इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तब वहां पर क्या बनती है, आयनिक बंध कर, बनता है। ठीक है, क्लियर है, इन चीजों को याद रखेंगे आप लोग, फर्स्ट उसकी करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर रिक्त स्थान की पूर्ति वाले इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, आपको याद रखना है क्योंकि ये एक सैंपल पेपर है, तो जरूरी नहीं कि यही आए आपके एग्जाम में, बट इसी पैटर्न पर ही पूरी तरीके से फॉलो होगा। तो बस आपको चीज़ों को समझते हुए चलना है और पूरे पैटर्न को फॉलो करना है और अपने प्रिपरेशन को अच्छे से करना है। ठीक, फर्स्ट क्वेश्चन, कोयला एवं पेट्रोलियम खालिस्तान ईंधन है, तो कोयला और पेट्रोलियम जो है जीवाश्म ईंधन है, लिख लेंगे आप इसमें। ठीक है, उसी तरीके से खालिस्तान द्वारा संक्रमण रोगों का निवारण किया जाता है, तो टीकाकरण द्वारा। ठीक है, टीकाकरण से संक्रामक रोगों का निवारण किया जाता है। फिर गति का प्रथम नियम खालिस्तान के नियम से भी जाना जाता है, तो गति के जो प्रथम नियम होता है भाई उसको जड़त्व के नियम से भी क्या हो किया जाता है, जाना जाता है। तो ये आपको लिख लेना है, ठीक। फिर फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पर क्या बोला जा रहा है, तत्वों की संयोग करने की क्षमता को खालिस्तान कहते हैं, तो उसको संयोजकता कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, संयोजकता कहते हैं, आपको लिख करके आना है। फिर पांचवा को एक समीकरण दे रखे, रासायनिक समीकरण, उसको देख करके बताना है कि किसका उदाहरण। तो यहाँ पर देखो ये दोनों एक दूसरे में मिल रहे हैं, संयोग हो रहा है, मतलब योग जुड़ रहे हैं ना, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो संयोजन क्रिया का उदाहरण है। अंडरस्टैंड। फिर आपको क्या करना है, उचित संबंध देंगे तो उचित संबंध को बहुत अच्छे से कर लेना, दिमाग लगा करके करना है। जैसे कि आपको पता है कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने, कोयला क्या चला जाएगा जीवाश्म ईंधन में। और फिर देखो यहाँ पर जी का मान तो नंबर में होगा, एल इसमें गलती हो सकता है, तो बचा एल्किन, तो एल्किन को C N H two N कर सकते हो। फिर अब यहाँ पर जी का मान जो होता है six point six seven into ten to the power minus eleven होता है। और उसी तरीका से एक मोल अणु की संख्या होता है six point zero two two into ten to the power twenty three होता है। ये आपको करके आना है, ठीक है। फिर आपको इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स यहाँ से रिफर कर सकते हो, इसको मैच आउट फिर कर सकते हो। फिर यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, लघु उत्तरी प्रश्न स्टार्ट होता है जिसको शब्द सीमा तीस है। शब्द सीमा आपको ध्यान रखना है, तीस बोल दिया मतलब आपको लगभग तीन, साढ़े तीन, चार लाइन तक में आंसर्स आपको पूरे करके देना है, उससे ज्यादा बड़ा नहीं लिखना है ना तो उससे छोटा नहीं लिखना है, ठीक। तो प्रश्न दूसरा जो है, जड़त्व से आप क्या समझते हैं, what do you understand by inertia, आपको ये एक्सप्लेन करना है। फिर नेक्स्ट, रक्त को संयोजी ऊतक क्यों कहा जाता है, why is blood called conjunctive tissue, ठीक है, ये आपको करना है। फिर फोर्थ वन क्या बोला जा रहा है कि किसी जीव की प्राकृतिक वास के अजैविक घटक लिखना, मतलब कोई जीव है उसके प्राकृतिक वास है तो वहां पर कौन-कौन से जैविक घटक और अजैविक घटक होते हैं। सिंपल से फंडा याद रखना, जैविक घटक किसको बोलते हैं, जो जीवों पर आधारित होता है उसको जैविक घटक, और निर्जीवों पर आधारित होते हैं उसे अजैविक घटक। तो ऐसे कौन-कौन से अजैव घटक है उसके आपको नाम लिखना है, क्लियर है। फिर मिश्रण क्या है, आप what is mixer, इसको एक्सप्लेन करना है। फिर छठवां दो नंबर वाली लास्ट क्वेश्चन, गतिज ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, what do you understand by kinetic energy, ये आपको एक्सप्लेन करके आना है। तो देखो जिस जिस चैप्टर से दो मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस चैप्टर से लिया गया है ताकि आपकी एग्जाम में अच्छे से रिजल्ट दिख सके, ठीक है। तो चीजों को समझना है, पैटर्न को समझना है और इसी वे पे आपको प्रिपेयर करके जाना है, ठीक। लघु उत्तरीय प्रश्न देख लेते हैं, इसके शब्द सीमा की बात करें तो पचास शब्द है। पचास शब्द मतलब आपको लगभग पाँच, साढ़े पाँच, छह लाइन में इसके आंसर्स को जो है खत्म करना है। उतना में आपको जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसके आंसर्स आपको बता के आना है, ठीक है। तो भाई प्रश्न क्रमांक सातवां से होगा क्योंकि और ये तीन मार्क्स वाला रहेगा, याद रखना सात से लेकर दस तक जो है तीन तीन मार्क्स वाला होता है, class 9th में भी और class टेंथ में भी, ठीक।
तो अपनी पीठ पर भारी वजन उठाते समय आपको सामने क्यों झुकना पड़ता है, ये आपको बताना पड़ेगा। फिर पारिवारिक पादप कोशिका का नामांकित चित्र बनाना है, ठीक है, पादप कोशिका का नामांकित चित्र बनाना है। फिर अम्लीय मूलक कैसे प्राप्त होते हैं उसको एक्सप्लेन करना है। फिर लास्ट क्वेश्चन थ्री मार्क्स के लिए मैग्नीशियम ऑक्साइड का इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना आपको बनाना है, ठीक है। तो ये कर लेंगे आप अच्छे से, ठीक। और अभी तक भाई आप हमारे चैनल Eklavya RPS को सब्सक्राइब नहीं कर रखे होंगे तो कर लेंगे, ताकि आपको पूरे एग्जाम्स की प्रिपरेशन इस चैनल के माध्यम से हो सके और साथ ही साथ आपको नेक्स्ट ईयर टेंथ में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में भी आपको इस चैनल के थ्रू हेल्प मिल सके, ठीक है। तो फिर अब चलते हैं भाई शब्द सीमा पचहत्तर वाला, मतलब हमारे फोर मार्क्स वाले क्वेश्चंस पर। फोर मार्क्स वाले क्वेश्चंस की फर्स्ट क्वेश्चन है ग्यारहवा, रोग प्रतिरोधक क्षमता किसे कहते हैं, what is immunity, इसको एक्सप्लेन करना है, या हमारे शरीर को कैसे प्रभावित करता है, how does it affect our body, ये आपको बताना है। क्लियर है। इसके और में इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि रोग की रोकथाम उसके उपचार से बेहतर है, इस कथन की सार्थकता बताने के लिए उदाहरण देवे, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर बारह की अगर बात करें तो इसमें किस तरीके से आपको पूछे जाएंगे कि चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने पर क्या होगा, वह अंतरिक्ष यात्री बात कर पाएंगे कि नहीं, ये आपको बताना है। फिर प्रभाजी आसवन किसे कहते हैं, ये आपको करके आना है, ठीक है। तो इस तरीके से तोड़ तोड़ के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ताकि एक ही बड़ा क्वेश्चन ना दे करके आपको छोटे छोटे, ये टेंथ भी यही पैटर्न फॉलो कर रही है और जाहिर सी बात है नाइन्थ में भी वही पैटर्न फॉलो होगी, ठीक है। तो इस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से करना है। फिर देखो क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें तो एक समान गति के लिए वेग समय ग्राफ खींचना है, मतलब आपको एक ग्राफ बनाना है इस तरीके से, एक तरफ आपको आ, समय को लिखना है, एक तरफ दूरी को लिखना है। मतलब जैसे कि दूसरा दिन में कितना किलोमीटर गया बारह, तो यहाँ बारह पर रहेगा तो वहाँ पर ऐसा टिक करना है। तो ये ग्राफ बनाने आना चाहिए, ठीक है। ग्राफ बनाने नहीं आता तो आप चैनल पर जाकर के सर्च करेंगे कि ग्राफ बाय Eklavya RPS, तो आपको वीडियो मिल जाएगी। हालांकि वो टेंथ क्लास की रहेगी, लेकिन आप वहाँ से पूरी तरीके से सीख जाओगे कि कैसे एक टेबल दिया रहता है तो उस टेबल के थ्रू आप ग्राफ बना सकते हो। तो ऐसा सीख ही लेना क्योंकि फोर मार्क्स कंफर्म हो जाएगा। क्लियर। फिर इस तरीके से दूसरा भी ग्राफ है तो ग्राफ आपको प्रिपेयर करके ही जाना है क्योंकि ग्राफ पूछे जाएंगे आपको। फिर चौदह की बात करें तो ये हमारी लास्ट क्वेश्चन है फोर मार्क्स के लिए, कचरे का पृथक्करण स्रोत पर ही करना चाहिए क्यों, उसको बताना है। फिर प्रवासी जीव साल के कुछ महीने एक जगह और अन्य जगह क्यों जाते हैं, मतलब प्रवासी जीव मतलब कभी एक वहाँ कभी वहाँ क्यों जाते हैं, इस चीज़ों को आपको एक्सप्लेन करना है पाठ के आधार पर, ठीक है। फिर इसके क्या होगा जब वाला थी, इस क्वेश्चन को भी आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है भाई, ठीक। फिर आगे देखो इसमें से ये जो है पांच अंक वाली क्वेश्चन है। पांच अंक के लिए आपको इस तरीके से अनुप्रस्थ तरंग से क्या समझते हैं, और एक महिला तीन सौ जूल कार्य करे तो पाँच सेकंड में पूरी करती है, तो बताओ कि उसने कितनी शक्ति व्यय की, कितना ऊर्जा उनको लगा होगा उसको आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो इसमें देखो अनुदैर्ध्य तरंग पूछा गया तो सिमिलरली क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो आप लोग इस तरीके से जो भी क्वेश्चंस बताया जा रहा है उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। फिर 16 भी कित-, क्या होते हैं, 16 जो होते हैं आपके कितने मार्क्स वाला होता है, ये भी 5 मार्क्स वाला होता है। तो इस क्वेश्चंस को भी अच्छे से देख लेंगे और अच्छे से प्रिपेयर करके ही जाएंगे। फिर प्रश्न क्रमांक 17 जो होती है 6 मार्क्स वाला होता है, 6 मार्क्स के लिए 17 और 18 आता है, तो उसमें भी तोड़ तोड़ के देंगे। और जिस चैप्टर से आता है, आप ब्लूप्रिंट देखो कि कौन कौन से चैप्टर्स आते हैं, तो वो उसी चैप्टर से ही आएंगे डेफिनेटली, उससे बाहर की आपको क्वेश्चंस नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह का समीकरण संतुलित करने वाला क्वेश्चंस आप अच्छे से प्रिपेयर करके जाएंगे, ठीक है। फिर ये सरल ऊतक क्या है, इसके दो उदाहरण देना है। फिर आधार बदल जाने पर वर्गीकरण का स्वरूप भी बदल जाता है, समझाना है। फिर पांच जगत वर्गीकरण को और जटिल ऊतक क्या होते हैं उसके दो उदाहरण लिखना है। इस तरीके से सब चीज को करके जाना है, ठीक है। तो आई होप ये पूरी वीडियो आपके लिए यूजफुल होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और यदि आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देंगे ताकि उनकी भी तैयारी आपके जैसे अच्छी तरीके से हो पाए, ठीक है।